Hello friends, welcome to our YouTube channel Munni Das. तो दोस्तों आज के वीडियो में हम VWAP indicator के ऊपर बात करने वाले हैं, जिसको Volume weighted average price कहा जाता है। और पिछले वीडियो में हमने देखा कि RSI indicator का सेटिंग्स आपको कैसे करना है एंड RSI indicator को आप कैसे Use कर सकते हो। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगी, उस लिंक के माध्यम से आप उस वीडियो को देख सकते हो। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि ये जो VWAP है, इस VWAP को कैसे आप चार्ट्स में ला सकते हो एंड चार्ट्स में आप सही तरीकों से इस VWAP को Use कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अगर आप मेरे चैनल में नए हो so please subscribe my channel and hit the bell icon.
तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो चार्ट्स ओपन है एंड आप साइड आपको एक इंडिकेटर्स बोल का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों मैं इधर आपको बेसिक से दिखाना चाहती हूँ कि वो बहुत सारे लोग इंडिकेटर्स में VWAP सर्च करने के बाद बहुत सारे नाम आ जाते हैं तो कंफ्यूज हो जाता है कि कौन सा सिलेक्ट करें। तो सिंपली हम इस इंडिकेटर्स पे चले जाएंगे एंड सर्च आइकन में हम सर्च करेंगे VWAP। उसके बाद आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं, लेकिन आप साइड जो है Volume weighted average price, ये आपको क्या करना है, ये आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो सिंपली हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो आपके सामने ये इधर VWAP शो कर रहा है, ठीक है। तो ये VWAP आ गया। उसके बाद आपको क्या करना है, इस VWAP पे चले जाना है एंड इधर आप देख सकते हो आपको एक आई बटन देखने के लिए मिल रहा है। तो अगर आप इस, ठीक है, ये VWAP को हाइड करना चाहते हो, दिखना नहीं चाहते हो चार्ट्स में, क्योंकि कभी कभार होता है कि हम ड्रॉ करते हैं एंड उस ड्रॉ को हमें हाइड करना होता है क्योंकि हम चार्ट्स को सही से दिखना चाहते हैं। तो इस आई बटन में अगर आप क्लिक करोगे तो ये हाइड हो जाएगा एंड अगेन आप इसको शो करना चाहते हो, दिखना चाहते हो, तो आप अगेन इस आई बटन के ऊपर क्लिक करोगे तो ये आ गया, ठीक है। तो ये आई बटन के माध्यम से आप क्या कर सकते हो, इस VWAP को हाइड कर सकते हो एंड शो भी कर सकते हो। उसके बाद आप देख सकते हो नियरेस्ट में जो सेटिंग्स वाला ऑप्शन है, आपको सिंपली इस सेटिंग्स ऑप्शन में चले जाना है। एंड इधर आप देख सकते हो आपके सामने VWAP, upper band, lower band and bands जो फील है ये आपके सामने टिक दिखा हुआ देखने के लिए मिला है। तो आपको क्या करना है, अपर बैंड को अनटिक करना है, लोअर बैंड को अनटिक करना है एंड जो बैंड्स फील है इसको आपको अनटिक करना है। एंड जो VWAP है इसके माध्यम से आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। अगर आप इसको रेड करना चाहते हो या फिर ऑरेंज करना चाहते हो, जो भी कलर आप रखना चाहते हो उसका यूज़ आप इधर से कर सकते हो। तो हम इसको येलो रखते हैं, सॉरी इसको हम ब्लू रखते हैं। एंड उसके बाद आप देख सकते हो इसका विड्थ भी आप चेंज कर सकते हो, ठीक है, मोटा, ठीक है, और भी मोटा कर सकते हो। तो हम इसको नॉर्मली छोटा ही रखते हैं, पतला रखते हैं।
उसके बाद इधर आप देख सकते हो ये फिलहाल लाइन में है, तो इधर से आप इसको लाइन विद ब्रेक्स भी कर सकते हो। नॉर्मली आपको इसको लाइन रखना है, ठीक है, ये सही रहता है। तो इसको और कुछ नहीं करना है, विजिबिलिटी जो है आपको ऐसा ही रखना है, इनपुट जो है आपको ऐसा ही रखना है, नो चेंजेस। ओके, तो सिंपली आपको इस ओनली फॉर स्टाइल में चेंज करना होता है जो मैंने आपको दिखाया। उसके बाद आपको इस ओके ऑप्शन में क्लिक करना है। तो इधर आप देख सकते हो आपके सामने VWAP आ गया। तो नॉर्मली VWAP का जो है, VWAP बेसिकली लोग क्या जानते हैं कि हाँ VWAP के ऊपर अगर जाता है तो आप इसको बाय कर लो, अगर VWAP के नीचे जाता है तो आप इसको क्या करो, आप इसको सेल कर दो, ठीक है। तो बेसिकली ये होता है कि VWAP का काम। तो दोस्तों आज हम जानेंगे कि VWAP आप कैसे चार्ट्स में इसको सही तरीके से Use करते हो, वो भी हम लॉजिक के साथ देखेंगे, क्योंकि VWAP जो है वेरी यूजफुल फॉर इंट्राडे। तो अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हो तो आपको जो ये VWAP है बहुत, बहुत हेल्पफुल करता है, ठीक है, बहुत हेल्पफुल एक इंडिकेटर है, लेकिन आपको सही से Use करना चाहिए। अदरवाइज अगर आप इंट्राडे में VWAP को देख के बाय सेल बाय सेल करते हो तो आई डोंट थिंक सो कि ये ज़्यादातर सक्सेसफुल होगा। तो इसको आपको लॉजिक के साथ समझना है एंड सही तरीके से आपको VWAP को Use करना है। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इधर आप देख सकते हो मैं ये जो वीडियो बना रही हूँ ये ट्वेंटी सिक्स जुलाई है, तो ये 26 जुलाई के चार्ट्स है। तो इधर आप देख सकते हो मार्केट इधर ओपनिंग हुआ, ठीक है, एंड ओपनिंग होने के बाद मार्केट नीचे आया एंड नीचे आके ना इस VWAP के पास ही ट्रेड कर रहा है, ठीक है। एंड आपको क्या पता कि VWAP के नीचे अगर मार्केट जाता है तो आपको तुरंत सेल करना है, अगर VWAP के ऊपर जाता है तो आपको क्या करना है, बाय करना है। इधर आप देख सकते हो VWAP के ऊपर मार्केट गया तो इधर आपने बाय करा, ठीक है, तो आपको थोड़ा बहुत प्रॉफिट मिला होगा। अगेन VWAP इधर, ठीक है, अगेन मार्केट इस VWAP के पास आया। तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो जो VWAP के पास आके मार्केट ने क्या लिया, सपोर्ट लिया, राइट। मार्केट ने सपोर्ट लेके अगेन ऊपर गया। इधर आपको एक चीज दिखने मिला है कि VWAP में मार्केट क्या कर रहा है, VWAP में मार्केट सपोर्ट ले रहा है। इधर भी आप देख सकते हो मार्केट क्या ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है। तो इधर आपको क्या करना है, इधर आपको एक चीज फॉलो करना है। मैं थोड़ा चार्ट्स को बड़ा करती हूँ तभी आपको अच्छा से पता चलेगा, ठीक है। तो दोस्तों मैंने इधर वॉल्यूम भी ऑन इसलिए रखा कि जब भी आप VWAP को Use करते हो तो साथ में आपको वॉल्यूम भी चेक करना पड़ता है। तो इधर आप देख सकते हो मार्केट इधर ओपनिंग हुआ, राइट। मार्केट इधर ओपनिंग होने के बाद मार्केट नीचे आया एंड VWAP के पास ही ट्रेड किया। तो ऐसे कंडीशन में आपको इधर क्या लेना है, इधर ट्रेड नहीं लेना है, क्योंकि जब भी इस टाइप का VWAP होता है, ठीक है, अगर मार्केट VWAP को काट के ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, तो ऐसे कंडीशन में आपको इधर क्या करना है, एंट्री नहीं करना है। अगर आप इधर एंट्री करते हो तो आप टैप हो सकते हो, क्योंकि इसी जगह क्या होता है, इसी जगह बायर्स, ठीक है, बायर्स एंड सेलर्स का बहुत फाइट होता है, ठीक है। बायर्स कोशिश करता है प्राइस को ऊपर ले जाने की, सेलर्स कोशिश करता है प्राइस को नीचे ले आने की, ठीक है। इसीलिए VWAP के ऊपर ही प्राइस क्या करता है, ट्रेड करता है। तो ऐसे कंडीशन में आपको इधर ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। फिर से मैं बता रही हूँ, अगर VWAP के ऊपर market continue up and down up and down कर रहा है तो ऐसी जगह आपको ट्रेड नहीं लेना है, आपको थोड़ा बहुत टाइम वेट करना है। तो दोस्तों आपको कब ट्रेड लेना है, राइट क्वेश्चन ये आता है कि आपको कब ट्रेड लेना है। तो इधर आप देख सकते हो प्राइस ने जब भी नीचे आया तब भी VWAP के आसपास ट्रेड कर रहा है, VWAP को काट के जा रहा है, नीचे आ रहा है। तो VWAP के जब प्राइस ऊपर जाएगा तो प्राइस को सस्टेंस करना चाहिए। इधर आप देख सकते हो प्राइस नीचे आया, नीचे आके इधर आप देख सकते हो हैमर कैंडल हुआ। बेसिकली हैमर कैंडल जो होता है ये अगर आपको सपोर्ट में मिलता है तो बहुत अच्छा ट्रेड देता है। तो आपको support resistance भी आपको सही से जानना है। तो सारी चीज़ों को ना मैंने वीडियो बनाई हूँ ऑलरेडी, ठीक है। तो अगर आपको सारी चीज़ों सही से जानना है तो आप मेरे वीडियो देख सकते हो, जहाँ आपको प्रॉपरली पता चलेगा कि support resistance क्या होती है, कोई भी कैंडल स्टिक पैटर्न क्या होती है। तो इधर आप देख सकते हैं हैमर होने के बाद मार्केट क्या हुआ, मार्केट VWAP को काट के ऊपर गया एंड अपने आप को सस्टेंस किया, राइट। VWAP क्या किया, अपने आप को सस्टेंस, सॉरी मार्केट ने अपने आप को सस्टेंस किया एंड क्या हुआ, तो उसके बाद प्राइस अपसाइड मूव हुआ। तो इधर आप देख सकते हो ये जो कैंडल है ये VWAP को काट के ऊपर गया, राइट। VWAP को काट के ऊपर जाने के बाद प्राइस ने इधर सस्टेंस किया। तो इधर क्या कर सकते हो आप, बाय कर सकते हो। तो एक सवाल ये आता है कि ज़्यादातर लोगों को ये पता है कि हाँ VWAP काटने के बाद जब VWAP के ऊपर अगर मार्केट रहता है तो आप बाय कर सकते हो। तो सवाल ये आता है कि ये मार्केट तो VWAP के ऊपर है, ठीक है, प्राइस तो ऊपर जा रहा है, क्या इधर आपको बाय करना चाहिए? तो अगर VWAP के ऊपर ऑलमोस्ट मार्केट चला गया, VWAP के बहुत ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो ऐसे कंडीशन में आपको बाय नहीं करना चाहिए, आपको VWAP के पास ही बाय करना चाहिए, ठीक है। बट VWAP के पास आप कब बाय करोगे, जब VWAP के ऊपर मार्केट सस्टेंस करेगा। अगर आपको सेल साइड ट्रेड लेना है तो मार्केट अगर VWAP के नीचे अपने आप को सस्टेंस रखता है तो उसी जगह आप सेल साइड ट्रेड ले सकते हो। तो इधर आपको क्या देखने के लिए मिला, मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर गया, अगेन मार्केट इस VWAP को क्रॉस करके नीचे आया, ठीक है। बट मार्केट इधर नीचे आपको सस्टेंस नहीं कर पाया। इधर आप देख सकते हो जो रेड कैंडल हो रहा है, ठीक है, एंड ग्रीन कैंडल भी काफ़ी बड़ा हुआ। इससे क्या पता चलता है कि इधर बायर्स काफ़ी स्ट्रांग है, ठीक है, बायर्स इधर काफ़ी ज़्यादा है। एंड इधर आप देख सकते हो प्राइस जो नीचे आया, ठीक है, नीचे आया तो वॉल्यूम भी आपको नहीं देखने के लिए मिल रहा है। अगर प्राइस नीचे आ रहा है, ठीक है, अगर प्राइस नीचे आ रहा है, अपने आप को सस्टेंस कर रहा है, तो इधर अगर आपको रेड कैंडल बड़ा बड़ा देखने के लिए मिलता तो इधर आप कंफर्मेशन ये होते हैं कि हाँ प्राइस अभी नीचे आ सकते हैं। लेकिन इधर आपको क्या देखने के लिए मिल रहा है, वॉल्यूम एक ही रेंज में है, ठीक है, वॉल्यूम नहीं बढ़ रहा है एंड प्राइस जो है प्राइस भी अपने आप को सस्टेंस कर रहा है। एंड ये जगह क्या हुआ, प्राइस ने इस VWAP को काट के ऊपर गया एंड अपने आप को सस्टेंस कर लिया। तो इसी जगह आप क्या कर सकते हो, बाई साइड ट्रेड ले सकते हो। एंड इधर आप देख सकते हो प्राइस अगेन VWAP को क्या करने आया, टेस्ट करने आया। इधर क्या हुआ, VWAP के पास आके प्राइस ने सपोर्ट लिया एंड अगेन ऊपर गया। तो इधर आप देख सकते हो VWAP ने इधर कितना अच्छा से काम किया, अगेन प्राइस नीचे आया, VWAP में सपोर्ट लिया, अगेन प्राइस ऊपर गया, अगेन नीचे आया, अगेन सपोर्ट लिया।
तो दोस्तों इधर अगर प्राइस नीचे आया एंड नीचे आके दो कैंडल, दो तीन कैंडल क्या होता, दो तीन कैंडल रेड बनता एंड प्राइस ने अगर कंटिन्यू एक रेंज में ट्रेड करता तो ये सेल साइड ट्रेड होता, मार्केट नीचे की तरफ आता। तो प्राइस जब भी जो ये VWAP होता है, VWAP के ऊपर अगर रहता है प्राइस, ठीक है, मार्केट अगर VWAP के ऊपर ही ट्रेड करता है तो अप साइड आपको ट्रेड लेना है, सेल साइड, ठीक है, नीचे के साइड आपको ट्रेड लेना नहीं चाहिए। तो दोस्तों जब भी प्राइस इधर VWAP को क्रॉस किया तो दोस्तों अगर VWAP के बहुत दूर चला जाता है, प्राइस अगर VWAP से बहुत दूर चला जाता है, इधर आप देख सकते हो प्राइस ऑलमोस्ट इधर चला गया, इसी जगह अगर आप बाय करते तो इधर आप टैप होते, क्योंकि प्राइस और भी नीचे आया तो ये जगह ऑलमोस्ट आपका एसएल भी हिट होता, राइट। तो दोस्तों जब प्राइस VWAP के पास आते हैं एंड VWAP के ऊपर अपने आप को होल्ड करता है तो ये जगह आपका एंट्री पॉइंट होता है। तो इधर आप देख सकते हो प्राइस ने इस VWAP को कितना अच्छा से सपोर्ट बनाया एंड सपोर्ट बना के फिर से प्राइस अप मूव किया एंड फिर से अगेन सपोर्ट लेके अप मूव किया। तो दोस्तों ये तो बात हुआ कि जब मार्केट, ठीक है, जब मार्केट VWAP के ऊपर अपने आप को सस्टेंस करता है तो दोस्तों आपको बाय साइड ट्रेड लेना है, ठीक है। एंड और एक चीज़ है, प्राइस जब भी इस VWAP, अगर VWAP फ्लैट रहता है एंड VWAP के पास ही मार्केट अगर कंटिन्यू ट्रेड करता है तो ये बहुत अच्छा रहता है आपको इस जगह ट्रेड लेने का। तो चलिए इसका अभी हम एग्जाम्पल देखते हैं कि कैसे आप इसके ऊपर ट्रेड ले सकते हो। तो इधर आप देख सकते हो प्राइस जो है, प्राइस एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा है। और मैंने क्या बताया, VWAP जो है, VWAP अगर फ्लैट होगा एंड VWAP अगर फ्लैट होता है उसी जगह मार्केट ट्रेड करता है एक ही रेंज में, उसके बाद जो मार्केट का ट्रेंड होता है, ठीक है, ये नीचे आए या फिर ऊपर जाए, ये जो मूव होता है काफ़ी बढ़िया मूव होता है, ये, ये बहुत पॉइंट्स तक आपको देता है। ये जो मार्केट एक जगह रेंज कर रहा है, इधर आप देख सकते हो वॉल्यूम जो है, वॉल्यूम जो है ये बायर्स एंड सेलर्स का वॉल्यूम आपको दिखने के लिए मिल रहा है, ऑलमोस्ट सिमिलर है। इसका मतलब ये है कि बायर्स एंड सेलर्स का इधर काफ़ी फाइट चल रहा है, ठीक है, बायर्स भी जितना है सेलर्स भी उतना ही है। एंड इधर क्या हुआ, VWAP फ्लैट है एंड एंड इधर आप देख सकते हो प्राइस जो है VWAP के ऊपर अपने आप को सस्टेंस कर रहा है एंड थोड़ा पुल बैक आ रहा है, ऐसे करके VWAP के ऊपर प्राइस अपने आप को सस्टेंस कर रहा है। एंड जब भी ये क्या है, ये एक रेजिस्टेंस होगा एंड प्राइस जब भी इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, ये जगह आपका एंट्री पॉइंट होता है, ठीक है, ये जगह आपका एंट्री पॉइंट होता है। तो दोस्तों ये जो VWAP के पास ही मार्केट ट्रेड कर रहा है, इधर इधर आपको ट्रेड नहीं लेना है, आपको क्या देखना है कि VWAP के ऊपर मार्केट सस्टेंस करेगा एंड जो रेजिस्टेंस है अगर रेजिस्टेंस को ब्रेक करके जाता है, ये आपको एंट्री पॉइंट होता है।
अगर आप VWAP के ऊपर ऑलमोस्ट मार्केट चला गया, ठीक है, आप देख रहे हो कि हाँ VWAP के ऊपर तो मार्केट चला गया, तो इसी जगह मुझे क्या करना चाहिए, बाय करना चाहिए। तो दोस्तों इधर आपको सोचने वाली बात यह है कि VWAP ने तो ठीक है, VWAP के ऊपर जब भी मार्केट अपने सस्टेंस कर रहा है तो ऑलमोस्ट तो मार्केट ने इतना पॉइंट्स दे दिया। ऐसा नहीं कि मार्केट बहुत बड़ा पॉइंट्स एंड बहुत बड़ा मूव जो है ये आपको डेली डेली देगा, क्योंकि इधर आप देख सकते हो मार्केट ने बहुत बड़ा पॉइंट्स मूव दिया है, ये आपको डेली नहीं मिलेगा। तो इधर आप देख सकते हो मार्केट ने ऑलमोस्ट बहुत अप मूव किया है, तो ये जगह अगर आप एंट्री करते हो तो बहुत थोड़ा रिस्की होता है। एंड अगेन आप इधर देख रहे हो कि हाँ प्राइस अगर आपने इधर भी ट्रेड लेने में मिस कर दिया तो इधर आप क्या करोगे, आप देखोगे कि प्राइस तो ऊपर जा रहा है, ठीक है, VWAP के ऊपर भी है, इधर हमें बाय करना चाहिए। तो दोस्तों ये गलत है। अगर प्राइस VWAP के ऑलमोस्ट बहुत ऊपर चला गया तो ये जगह आपको बाय नहीं करना चाहिए, आपको थोड़े वेट करना चाहिए, ठीक है। इस टाइप का अगर जोन बनाता है VWAP अगर फ्लैट रहता है तो दोस्तों ये बेस्ट होता है आपको एंट्री करने का, ठीक है। आपको चार्ट देख के पता चलेगा कि मार्केट ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा, क्योंकि इधर आप देख सकते हो प्राइस जो है अपने आप को अप साइड की तरफ मूव कर रहा है, जो पुल बैक आ रहा है बहुत छोटा छोटा पुल बैक आ रहा है, ठीक है। तो ये जगह आपको अलर्ट हो जाना है कि हाँ प्राइस अभी अपसाइड मूव करेगा एंड जब भी इस जो रेजिस्टेंस है इसको जब भी ब्रेक किया ये जगह आपका एंट्री पॉइंट रहता है। तो दोस्तों ये जो फ्लैट है और भी मैं आपको एग्जाम्पल दिखाती हूँ। तो दोस्तों इधर आपको और एक एग्जांपल देखने के लिए मिल रहा है। इधर आप देख सकते हो प्राइस जो है एक ही रेंज में है एंड इधर आपको जो VWAP देखने के लिए मिल रहा है, VWAP भी आपको फ्लैट देखने के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों जब भी VWAP फ्लैट रहता है तो ये बहुत अच्छा से काम करता है, उसके बाद जो ट्रेड मिलता है बहुत अच्छा रैली करता है। तो इधर आप देख सकते हो VWAP जो है एक ही रेंज में, VWAP जो है, VWAP आपको क्या देखने के लिए मिल रहा है, VWAP आपको फ्लैट देखने के लिए मिल रहा है एंड प्राइस जो है, प्राइस इधर ही इसके पास ही ट्रेड कर रहा है। एंड इधर आप देख सकते हो जो आपको वॉल्यूम देखने के लिए मिल रहा है, वॉल्यूम भी बहुत कम है। तो ये जगह ये पता चलता है कि इधर बायर्स एंड सेलर जो है, सेलर सिमिलर है, दोनों कोशिश कर रहा है, बायर्स कोशिश कर रहा है प्राइस को ऊपर ले जाने के लिए, सेलर्स कोशिश कर रहा है नीचे ले आने के लिए। एंड इधर आप देख सकते हो बायर्स का क्या होता है, बायर्स का इधर जीत होता है एंड प्राइस अपसाइड मूव करता है। क्योंकि दोस्तों इधर क्या होता है, इधर तो पहले से बायर्स था एंड सेलर्स भी था एंड एंड प्राइस जब भी ऊपर होता है एंड सेलर्स का क्या होता है, सेलर्स का भी Stoploss हिट होता है, तो सेलर्स भी बायर्स में कन्वर्ट हो जाता है क्योंकि उसने जो सेल किया अभी वो उसको बाय करने लगा है। तो ये क्या होता है, बायर्स एंड सेलर्स भी बायर्स में कन्वर्ट हो जाता है एंड बहुत रिटेलर ट्रेडर इधर एंट्री करता है। तो दोस्तों जो प्राइस का जो मूवमेंट होता है बहुत तेज़ी से अपसाइड मूव करता है। तो आपको क्या करना है, इस टाइप का रेंज का वेट करना है जहां VWAP फ्लैट रहा होगा। तो इधर आपको देख सकते हो जो VWAP के ऊपर प्राइस अपने आप को सस्टेंस कर रहा है, ठीक है। तो ये जगह आपका एंट्री पॉइंट रहता। तो अगर आपको कंफर्मेशन चाहिए तो ये जो आप रेजिस्टेंस देख रहे हो, प्राइस अगर रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर जाता है तो ये जगह आपका क्या रहता है, ये जगह आपका एंट्री पॉइंट रहता। तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो अगर प्राइस आपको क्या पता है कि प्राइस अगर VWAP के ऊपर रहता है तो ये जगह आपको एंट्री करना चाहिए। अगर प्राइस इतना बड़ा मूव दे दिया तो ये जगह क्या आपके लिए एंट्री करना सही रहता है, क्योंकि प्राइस तो डेली डेली एक स-, ए, इतना बड़ा मूव नहीं देगा, ठीक है। प्राइस आज मूव दिया है, डेली डेली आपको तो मूव नहीं देगा। प्राइस हो सकता है 200-300 पॉइंट का मूव दे, लेकिन 400-500 पॉइंट का मूव्स पाना बहुत मुश्किल होता है। तो इधर आप देख सकते हो अगर आप इधर एंट्री करते हो तो ये इतना छोटा पॉइंट्स आपको मिलता है या फिर कभी भी नहीं भी मिल सकता है। तो दोस्तों जो एंट्री पॉइंट होता है VWAP के पास आपको एंट्री करना सही रहता है, ठीक है। अगर प्राइस VWAP के बहुत ऊपर चला गया तो ये जगह आपका एंट्री पॉइंट सही नहीं रहता। अगर आप उसमें एंट्री करते हो तो आप टैप हो सकते हो, क्योंकि क्या होता है अगर प्राइस, ठीक है, इधर आपको देखने के लिए मिले, मिलेगा। तो मैं इधर थोड़ा चार्ट्स को नियरेस्ट में लाती हूँ। तो इधर आप देख सकते हो आपने क्या देखा कि प्राइस भी आपके ऊपर है, ठीक है। ये जगह अगर आप एंट्री करते तो इधर आप देख सकते हो प्राइस तो ऊपर गया एंड ये जगह क्या होगा, प्राइस VWAP को कट करके नीचे आया एंड ये जगह क्या होगा, जो बायर्स है, जो बायर्स है ना, बायर्स अपना क्या करेगा, अपना प्रॉफिट को बुक करेगा एंड सेलर्स भी इधर एंट्री करेगा। आप समझ रहे हो, मतलब बायर्स जो है इधर पहले बायर्स था, बायर्स जितना मार्केट अप मूव गया तो बायर्स का तो प्रॉफिट हो गया, राइट। बायर्स क्या करेगा, अपना प्रॉफिट को बुक करेगा। तो बायर्स जब भी प्रॉफिट बुक करेगा वो सेलर्स में कन्वर्ट हो जाता है एंड अपसाइड कौन बैठे रहता है, सेलर्स बैठे रहता है। एंड सेलर्स एंड सेलर्स दोनों जब मिल जाता है एंड जब भी इस रेंज को ब्रेक करेगा, जब VWAP को ब्रेक करेगा तो प्राइस बहुत तेज़ी से नीचे आता है। तो इधर आप देख सकते हो प्राइस नीचे तेज़ी से नीचे आया। तो ये जगह आपको थोड़ा बहुत देख के ट्रेड करना है। इस VWAP के ऊपर अगर प्राइस बहुत दूर चला जाता है तो दोस्तों ऐसे कंडीशन में आपको इस जगह ट्रेड नहीं लेना है, आपको थोड़े बहुत वेट करना है इस VWAP को जो इस टाइप का रेंज होने के लिए, या फिर VWAP के ऊपर अगर प्राइस अपने आप को सस्टेंस करता है उस जगह आप ट्रेड ले सकते हो। तो चलिए और एक एग्जांपल हम देखते हैं। इधर आप देख सकते हो ये चार्ट 25 जुलाई का चार्ट है। तो इधर आप देख सकते हो जो मार्केट ओपन हुआ, इधर ओपन होने के बाद क्या हुआ, प्राइस नीचे आया एंड VWAP के नीचे ट्रेड कर रहा एंड एक ग्रीन कैंडल आपको देखने के लिए मिल रहा है जो VWAP के ऊपर गया, लेकिन इधर VWAP के ऊपर प्राइस अपने आप को सस्टेन नहीं किया। अगर इधर ग्रीन कैंडल होता, ठीक है, एक दो ग्रीन कैंडल ऐसा होता तो दोस्तों आप बाई साइड ट्रेड लेने के लिए सोचते, लेकिन इधर क्या हुआ, इधर आपको ये देखने के लिए मिला एक ग्रीन कैंडल तो VWAP को काटा है, लेकिन और एक जो रेड कैंडल है वो अगेन VWAP के नीचे आया एंड VWAP के नीचे कंटिन्यू ट्रेड कर रहा है। तो इस टाइप का जो जगह है, इस टाइप के जगह में आपका एंट्री होगा। इधर आप देख सकते हो VWAP के पास इधर क्या करने गया, इधर टेस्ट करने गया एंड इधर आप देख सकते हो जो वॉल्यूम आपको देखने के लिए मिल रहा है, ये सेल साइड आपको वॉल्यूम ज़्यादा देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। तो ये जगह आपका एंट्री करना सही रहता। एंड इधर आप देख सकते हो प्राइस जो है ये VWAP के नीचे है एंड प्राइस कंटिन्यू नीचे की तरफ फॉल हुआ। तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो जो VWAP है आपको क्या देखने के लिए मिला, प्राइस नीचे है, VWAP के नीचे है। तो इस टाइप के जगह में, ठीक है, अगर आपने इस जगह एंट्री करने में मिस दिया, मिस कर दिया, क्या आपको इस जगह एंट्री करना सही रहता? नहीं। अगर प्राइस ऑलमोस्ट VWAP के बहुत नीचे चला आया, ठीक है, VWAP से बहुत दूर चला आया, तो दोस्तों इसी जगह आपको एंट्री करना सही नहीं रहता, आपको VWAP के पास ही एंट्री करना है। लेकिन एंट्री करने के लिए आपको ये देखना है जो कैंडल्स बन रहा है वो VWAP के जो है VWAP के नीचे या ऊपर अपने आप को सस्टेन कर रहा है कि नहीं, ठीक है। इधर आपने देख लिया कि VWAP के नीचे प्राइस अपने आप को सस्टेन कर रहा है, एक भी कैंडल VWAP के ऊपर अपने आप को सस्टेन नहीं कर पाया, ठीक है। तो ये जगह आपका एंट्री पॉइंट रहता है। ये भी जब रेंज ब्रेक हुआ इसी जगह भी आप एंट्री कर सकते थे, लेकिन ये जगह आपका एंट्री करने के लिए सही नहीं रहता, क्योंकि आपने देख लिया कि प्राइस जो है ऑलमोस्ट बहुत बड़ा पॉइंट दे दिया। अगेन प्राइस इस VWAP को रिटेस्ट करने गया, ठीक है, VWAP को देख सकते हो आप टेस्ट करने गया, ये अब क्या है, ये रेजिस्टेंस है। तो दोस्तों इधर आप देख सकते हो प्राइस जो है VWAP के ऊपर गया ही नहीं, ऑलमोस्ट VWAP के नीचे है एंड एक रेंज बनाया एंड जब भी इस रेंज का ब्रेकआउट हुआ तो दोस्तों इसी जगह आप अगेन इसमें एंट्री कर सकते थे, ठीक है, एंड इतना बड़ा मूव को आप कैच कर सकते थे। तो इधर आपने देख लिया कि प्राइस VWAP के नीचे है, ठीक है, VWAP के नीचे जब भी इस रेंज को ब्रेक किया तो बड़ा मूव आया, तो इस जगह आपको एंट्री पॉइंट सही रहता, तो इसी जगह आपको एंट्री नहीं करना है, ठीक है। जो VWAP के ऑलमोस्ट बहुत दूर चला आता है तो ये जगह आपको एंट्री करने का सही नहीं रहता है। तो इधर आप देख सकते हो आपको इस टाइप का जगह थोड़ा अवॉइड करना चाहिए। तो इस टाइप के जगह में आपको एंट्री करना नहीं चाहिए जहां VWAP को, ठीक है, VWAP को प्राइस कट करता है, ऊपर जाता है, नीचे आता है, ऊपर जाता है, इसी जगह आपको एंट्री करने का सही नहीं रहता है। जब VWAP के ऊपर प्राइस अपने आप को सस्टेंस करता है या फिर VWAP के नीचे प्राइस अपने आप को सस्टेंस करता है, इसी जगह आपको एंट्री करने का सही रहता है। एंड उसके साथ आप वॉल्यूम भी चेक कर लेना, ठीक है। तो सो दोस्तों आई होप कि आपको क्लियर हो गया है कि VWAP को आपको कैसे लॉजिक के साथ यूज़ करना है एंड उसके साथ आपको वॉल्यूम भी देखना है। सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्प हो रहा होगा। अगर वीडियो हेल्प हो रहा होगा तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और कोई भी कन्फ्यूजन रहे VWAP के लिंक के ऊपर तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आप मेरे चैनल में नए हो so please subscribe my channel and hit the bell icon. So मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.